फर्स्ट वीक को भी टेस्ट किया है, सेकंड वीक को भी टेस्ट किया है, थर्ड वीक को भी टेस्ट किया है और इन तीनों ही वीक्स में हमें दोस्तों इतना प्रॉफिट हुआ था। और अब आपके सामने मैंने फोर्थ वीक को भी यहाँ पर टेस्ट कर लिया है। तो इन चारों का ओवरऑल जो प्रॉफिट हमें हुआ है वो ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये के आसपास हुआ है। दोस्तों Share Market से हम मंथली बेसिस पर फिक्स इनकम निकाल सकते हैं और इसकी सबसे बड़ी खास बात यह है कि यहाँ पर आपका जो मार्जिन लगने वाला है वो भी काफ़ी कम है। वीकली बेसिस पर ट्रेड करके एक अच्छा खासा रिटर्न प्राप्त कर सकते हैं। तो इसमें हमें करना क्या है, जो लोग Share Market में अभी नए हैं और उनका अभी डीमैट अकाउंट नहीं है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है Angel Broking का, ZERODHA का, आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं और इस स्ट्रेटेजी का यूज़ कर सकते हैं। और जो लोग पहले से ऑप्शन सेलिंग, ऑप्शन बाइंग से फैमिलियर हैं, यानी ऑप्शन ट्रेडिंग से फैमिलियर हैं, उनके लिए ये वीडियो काफ़ी लाभदायक होने वाली है, क्योंकि इसमें मैं आपको एक शानदार स्ट्रेटजी बताऊंगा जिसके तहत आप वीकली बेसिस पर बेहतरीन रिटर्न्स निकाल सकते हैं। तो इसमें हमें करना क्या है, 28 सितंबर की एक्सपायरी का 21 सितंबर को हम इस स्ट्रेटजी को अप्लाई कर रहे हैं और 28 सितंबर की एक्सपायरी है। अभी मार्केट जो करंट ट्रेड कर रही है वो उन्नीस हज़ार सात सौ सैंतालीस रुपये के आसपास है। तो इसका जो एटीएम है उन्नीस हज़ार सात सौ सैंतालीस का, वो उन्नीस हज़ार सात सौ पचास रुपये होगा, सही है। तो उन्नीस हज़ार सात सौ पचास रुपये की कॉल एंड पुट को यानी एटीएम को हमें सेल करना है और उससे लगभग डेढ़ सौ पॉइंट दूरी पर हमें कॉल एंड पुट को बाय करना है, ठीक है। तो अब नीचे चलते हैं, हम उन्नीस हज़ार सात सौ पचास की कॉल एंड पुट को सबसे पहले ऐड कर लेते हैं। कॉल साइड हमें एक सौ चौबीस रुपये में मिल रही है, तो इसका एक लोट हम सेल कर देंगे और पुट साइड में हमें नाइन्टी टू रुपीज़ में मिल रही है। अब सात सौ पचास से हम डेढ़ सौ पॉइंट दूर यानी कि नाइन हंड्रेड की एक कॉल को बाय कर लेंगे अपनी स्ट्रेटजी को हेज करने के लिए, और सात सौ पचास से डेढ़ सौ पॉइंट दूर छियालीस रुपये का एक पुट हम बाय कर लेंगे। अब अगर हम इस स्ट्रेटजी का रिस्क रिवॉर्ड रेशो देखें तो इसमें हमें अट्ठावन सौ सैंतालीस रुपये का मैक्सिमम प्रॉफिट हो सकता है और सोलह सौ दो रुपये का मैक्सिमम लॉस हो सकता है, और इसका पे ऑफ कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा। अब हम पी एन एल वाले सेक्शन पर चलते हैं और इसे मैं थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर थर्टी थर्टी मिनट से हम आगे चलते हैं। ये एक बैक टेस्टिंग है लास्ट वीक की, जिसके तहत हम ये पता लगाएंगे कि इस स्ट्रेटजी का यूज़ अगर हम रियल मार्केट में करते हैं तो ये कितनी सक्सेसफुल है। तो इसकी बैक टेस्टिंग करके यहाँ पर देख लेते हैं। तो थर्टी मिनट से हम जैसे ही आगे बढ़ें तो फ्राइडे नौ बजकर इकतीस मिनट पर सुबह एक सौ पंद्रह रुपये का हमें प्रॉफिट हो रहा है ओवरऑल, जैसा आप यहाँ पर देख सकते हैं टोटल प्रॉफिट एंड लॉस।
अब इसमें हमें एक दो एडजस्टमेंट करने की ज़रूरत पड़ेगी और वो किस तरह से हम करेंगे, जो कॉल साइड की जो हमने बाई की है, चाहे पुट या कॉल, तो उसको हमें बिल्कुल नहीं छेड़ना है, ऐसे ही रहने देना है। अब हमें जो एडजस्टमेंट करना है वो सेलिंग साइड में करना है और सेलिंग साइड में कैसे करना है, जो इनिशियल प्रीमियम है कॉल और पुट का, जब इनमें से जिस भी लेग का प्रीमियम अपने प्रीमियम इनिशियल प्रीमियम का वन फोर्थ के आसपास रह जाएगा तो उसी समय हमें उस लेग को बुक कर लेना है और उसके अगेंस्ट पचास रुपये के आसपास की हमें एक लेग ऐड कर लेनी है। ये हम करेंगे एक्सपायरी दिन से एक दिन पहले तक, ये प्रोसेस हमारा जारी रहेगा। फिर उसके बाद में जैसे मान लीजिए फ्राइडे, मंडे और ट्यूसडे को हम पचास रुपये के आसपास की ही लेग ऐड करेंगे और वेडनेसडे और थर्सडे को हम चालीस रुपये के आसपास की लेग को ऐड करेंगे। ठीक है, ये सारा प्रोसेस कैसे काम करेगा इसे हम अभी यहाँ पर बैक टेस्टिंग में लाइव देखते हैं। तो नौ बजकर इकतीस मिनट पर एक सौ पंद्रह रुपये का प्रॉफिट है। अब हम चलते हैं आगे। हमें ध्यान इन दोनों लेग्स पर रखना है, जो कॉल साइड की लेग है और जो पुट साइड की लेग है। ठीक है, तो थोड़ा तेज़ी से आगे चलते हैं। अभी हमें एडजस्टमेंट करने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। और अगर हमारा मान लीजिए इसके अंदर पचास हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट हो रहा है तो उसका एक परसेंट हमें यहाँ पर प्रॉफिट भी हो रहा है। तो जो लोग वीकली बेसिस पर एक परसेंट या दो परसेंट पर ट्रेड करना चाहते हैं तो वो अपनी ट्रेड को यहाँ पर एग्जिट भी कर सकते हैं। थोरोली पूरे वीक इसको टेस्ट करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो कॉल साइड का प्रीमियम है वो नीचे जा रहा है और इसका वन थर्ड ये पहुँच भी गया है। तो हमें वन फोर्थ के आसपास एडजस्टमेंट करना है जब अपने इनिशियल प्रीमियम का वन फोर्थ रह जाए। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये अपने प्रीमियम का लगभग वन फोर्थ रह गया है कॉल साइड में। एक सौ चौबीस रुपये पर हमने इनिशियली इसको सेल किया था और अभी इसका जो प्राइस है वो तैंतीस रुपये है। थोड़ा सा और चलते हैं आगे और अभी ये फिर ऊपर चली गई है मार्केट और सत्ताईस रुपये के आसपास ये यहाँ पर आ गया था। ठीक है, तो सत्ताईस रुपये पर हम इसे, इस वाली लेग को क्या करेंगे, बुक कर लेंगे, यानी कि इसे एग्जिट कर देंगे। तो यहाँ सत्ताईस रुपये साठ पैसे पर मैं इस कॉल साइड की लेग को बुक कर लेता हूँ। अब हमारा हमारी जो एक्सपायरी है वो 28 तारीख की है और अभी 26 तारीख का एक बज रहा है। तो हम क्या करेंगे, पचास रुपये के आसपास की कॉल साइड में एक लेग को ऐड कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि हमने कॉल साइड की लेग का प्रॉफिट बुक किया है तो कॉल साइड में हमें एक लेग ऐड करनी पड़ेगी। अब पचास रुपये पर हमें मिल नहीं रही है, या तो तैंतालीस रुपये पर है या छियासठ रुपये पर है, तो हम तैंतालीस रुपये की लेग को यहाँ पर ऐड कर लेंगे, सही है। अब हमारे पास में दो लेग सेलिंग साइड में ओपन है, पहली है कॉल साइड में तैंतालीस रुपये के प्रीमियम पर और दूसरी है एक सौ अट्ठाईस रुपये के प्रीमियम पर पुट साइड में, सही है। अब हम चलते हैं आगे। अब हमें ध्यान इस वाली लेग पर और इस वाली लेग पर देना है। अब ये देखिए दोस्तों, ये अपने इनिशियल प्रीमियम का लगभग वन थर्ड के आसपास रह गया है। अब इसमें कुछ ज़्यादा प्रीमियम नहीं बचा है, तो फर्स्ट वाली जो लेग है वो हम वन फोर्थ प्रीमियम का वेट करेंगे, लेकिन सेकंड टाइम जो हम एडजस्टमेंट करेंगे वो दोस्तों हम कितने पर करेंगे, वन थर्ड के आसपास ही कर लेंगे, क्योंकि अभी इसके अंदर कोई ख़ास प्रीमियम नहीं बचा है। और यहाँ पर आप एक चीज़ और नोट करें, जो पुट साइड की सेलिंग लेग है उसका प्रीमियम काफ़ी बढ़ चुका है, दो सौ दस रुपये हो गया है। और जो हमने हेज करने के लिए पुट को बाई किया था उसका प्रीमियम भी अपने इनिशियल प्रीमियम का डबल हो गया है। तो छः सौ उन्नीस छः सौ रुपये पर हमने इसे बाय कर रखा था और अभी मार्केट जो चल रही है वो पाँच सौ साठ है, यानी कि हमारी ये लेग भी इन द मनी हो चुकी है, सही है। तो हमें कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब भले ही चाहे मार्केट कितनी भी नीचे जाए, अगर ये हमें लॉस देगी तो ये वाली लेग हमें साथ के साथ प्रॉफिट भी देती चली जाएगी। लेकिन यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो ये हमने एडजस्ट किया था उसका जो प्रीमियम है वो काफ़ी कम रह गया है, वन थर्ड के आसपास रह गया है, तो हम इसे यहीं पर बुक कर लेंगे तेरह रुपये पैंसठ पैसे पर। और अब क्योंकि हमारा ये दो बार एडजस्टमेंट हमने कर लिया है तो चालीस रुपये के आसपास की ही लेग को हम ऐड करेंगे कॉल साइड की। तो एक हमें लेग मिल रही है अट्ठावन रुपये पर और एक मिल रही है सैंतीस रुपये पर, तो मैं सैंतीस रुपये की लेग के साथ में जाना चाहूँगा। और यहाँ पर हम चलते हैं आगे। अब आप ऊपर साइड में देख सकते हैं जो ऊपर की लेग है वो दोस्तों कम होती जा रही है पुट साइड की, ठीक है। तो हमें ऊपर और नीचे दोनों तरफ ध्यान देना है। एक लेग हमारी ये ओपन है और एक लेग हमारी इनिशियल वाली ओपन है। अब हम आ गए हैं लास्ट डे पर एक्सपायरी के, और अब यहाँ से पंद्रह पंद्रह मिनट से हम आगे बढ़ेंगे क्योंकि लास्ट डे है। और ये देखिए, ये अपने इनिशियल प्रीमियम का लगभग वन फोर्थ रह गया है, तो हम इसको फिर से बुक कर लेंगे ग्यारह रुपये दस पैसे पर, ठीक है। और कॉल साइड की फिर एक लेग चालीस रुपये के आसपास की हम ऐड कर लेंगे। तो चालीस रुपये पर नहीं मिल रही है, या तो तैंतीस रुपये पिचासी पैसे पर है और छिहत्तर रुपये की है, तो हम कम वाली ही ऐड करेंगे क्योंकि अगर मार्केट में रिवर्स आता है तो इसका प्रीमियम स्लोली बढ़ेगा और इसका प्रीमियम काफ़ी तेज़ी से डाउन होगा। तो चलते हैं हम, अब ये बारह रुपये रह गई है तो हम बारह रुपये पर फिर इसको बुक कर लेंगे, ठीक है। आप अगर चाहें तो अपनी पूरी ट्रेड को यहीं पर भी क्लोज़ कर सकते हैं क्योंकि वीकली बेसिस पर हमें दो परसेंट का यहाँ पर रिटर्न मिल रहा है। अगर हमारा पचास हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट है तो लगभग एक हज़ार रुपये का हमें प्रॉफिट हो रहा है, तो हम इसको यहाँ पर भी बुक कर सकते हैं। लेकिन हम जाएंगे पूरे वीक में और लास्ट डे है तो मैं फिर चालीस रुपये के आसपास की एक लेग ऐड कर लूँगा। अब यहाँ पर या तो बारह रुपये पर मिल रही है हमें या सैंतालीस रुपये पर मिल रही है, तो हम इसी के साथ में हमें जाना पड़ेगा सैंतालीस रुपये पर। और ये देखिए दोस्तों, अब तीन बजकर सोलह मिनट हो चुकी हैं, यानी कि इसका टाइम पूरा हो गया है और यहाँ हमें ओवरऑल उन्नीस सौ सत्तानवे रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। तो हम इस उन्नीस सौ सत्तानवे रुपये के प्रॉफिट को यहाँ पर कर लेंगे ऐड, ठीक है। अब दोस्तों ये मैंने फोर्थ वीक की आपको बैक टेस्टिंग दिखाई थी जो कि शुरू हुआ था 21 सितंबर से और 28 सितंबर को लास्ट में। इससे पहले मैंने इसी तरह से फर्स्ट वीक को भी टेस्ट किया है, सेकंड वीक को भी टेस्ट किया है, थर्ड वीक को भी टेस्ट किया है और इन तीनों ही वीक्स में हमें दोस्तों इतना प्रॉफिट हुआ था। और अब आपके सामने मैंने फोर्थ वीक को भी यहाँ पर टेस्ट कर लिया है, तो इन चारों का ओवरऑल जो प्रॉफिट हमें हुआ है वो ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये के आसपास हुआ है। और सितंबर मंथ दोस्तों काफ़ी वोलेटाइल भी था। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं अक्टूबर में भी हमने हर एक वीक को यहाँ पर टेस्ट करके देखा था। तो पहले वीक में अक्टूबर में हमें पंद्रह सौ रुपये का लॉस हुआ, दूसरे वीक में चार सौ बयालीस रुपये का प्रॉफिट, तीसरे में फिर लॉस, लेकिन चौथे वीक में हमें इक्यासी सौ दो रुपये का प्रॉफिट हो गया, ठीक है। तो ये दो महीने की बैक टेस्टिंग आपके सामने है वीकली बेसिस पर, और ओवरऑल पूरे मंथ का जो हमें रिटर्न मिला है वो ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये मिला है। तो ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये का अगर मैं आर ओ आई निकालूँ तो पैंतालीस हज़ार रुपये के अगेंस्ट, क्योंकि इसमें हमारे पैंतालीस हज़ार रुपये के आसपास ही खर्चा आया था।
तो इसका जो रिटर्न है दोस्तों वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, 25% के आसपास इसने रिटर्न प्रोवाइड कराया है पूरे मंथ में, सही है। अब अगर ये, मान लीजिए 11,000 ना होकर भी 10,000 भी रह जाता है तो 10,000 में भी 22% का रिटर्न बैठ रहा है फ्रेंड्स, ठीक है। तो आप इस स्ट्रेटजी के द्वारा शानदार वीकली बेसिस पर ट्रेड करके मंथली बेसिस पर आप अपनी फिक्स इनकम जनरेट कर सकते हैं। और इस स्ट्रेटजी के अंदर दोस्तों पूरी हेज्ड ये स्ट्रेटजी है, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप इस पूरी स्ट्रेटजी का यूज़ करने से पहले अच्छी तरह से आप, इसको रियल मार्केट में अप्लाई करने से पहले खुद से भी आप बैक टेस्टिंग करें और बार-बार एक महीने दो महीने नहीं बल्कि एक साल या दो साल की बैक टेस्टिंग करने के बाद में ही किसी स्ट्रेटजी के यूज़ करने के बाद में ही हमें उसे रियल मार्केट में अप्लाई करना है, ठीक है। तो बहुत ही ध्यानपूर्वक हमें सारी चीज़ें करनी है। अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग से फैमिलियर नहीं हैं तो पहले आप एक एक दो दो रुपये वाले प्रीमियम के कॉल एंड पुट को लेकर दोस्तों उसमें ट्रेडिंग करना सीखें, सही तरीके से सारी चीज़ों को मैनेज करना सीखें और उसके बाद में ही आप इस स्ट्रेटजी का यूज़ करें। धन्यवाद।